हेलो गाइज, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं Milton Ernesto inner stainless steel casserole जो कि सेट ऑफ थ्री में आते हैं। ठीक है, तो गाइज इससे पहले वीडियो को स्टार्ट करें, आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। और जो भी प्रोडक्ट का हम यहाँ पर जो है बात करते हैं वो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप डायरेक्टली वहां से जाके देख सकते हैं। ओके, अगर आप परचेस करना चाहते हो तो आप परचेस भी कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे आ, casserole है, डेफिनेटली ये जो चीज़ है आ, ये सबसे ज़्यादा काम आते हैं आ, हमारे किचन में और दूसरा गिफ्ट पर्पस के लिए। ठीक है, अक्सर आपने देखा होगा ऑफिस में वगैरह जो गिफ्ट मिलते हैं वो एक्चुअल में यही रहता है, casseroles रहते हैं ज़्यादातर केसेस में। ठीक है, और यहाँ पर एक सेट ऑफ थ्री है जो कि इसको और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाता है और इसके और भी खास बातें हैं जिसके बारे में हम आगे थोड़ा सा जाके बात करेंगे। तो यहाँ पर आप इसका डिजाइन देख सकते हो, बहुत ही प्यारा डिजाइन है। यहाँ पर एक तो आप इसको ऊपर से उठा सकते हो, डेफिनेटली एक हैंडल आपको ऊपर मिलता है, और साइड में कोलैप्सिबल हैंडल्स भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, है ना। ये इमेज में काफी ज्यादा क्लियर है कि आपको यहाँ पर जो है कोलैप्सिबल हैंडल्स देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, और बाकी अगर आप देखोगे अंदर से Stainless steel है, इसीलिए यहाँ बोला गया इनर Stainless steel. और बाकी गाइज आप डिजाइन तो बहुत ही प्यारा है, इसका कलर कॉम्बिनेशन, और यहाँ तक कि इसके ऊपर जो मिल्टन की ब्रांडिंग कर रखी है वो रेड कलर का, जो कि इसको बहुत ज्यादा खूबसूरत बनाता है। तो गाइज यहाँ पर इस मिल्टन के बारे में अगर और ज्यादा डिटेल में बात करें तो थोड़ा चलते हैं आगे। और यहाँ पर आप देख सकते हो तीन मिलते हैं आपको, सेट ऑफ तीन है यहाँ पे। तो एक की कैपेसिटी रहेगी 420 ml, दूसरे की 850 ml और थर्ड वन के डेढ़ लीटर। ठीक है, तो ये जो है इसका ओवरऑल जो है कैपेसिटी रहती है। और बाकी अगर हाइट और डायमीटर वगैरह की बात कर ले तो सबसे वाले सबसे छोटे वाले का है 17 सेंटीमीटर, दूसरे का डायमीटर है 20 सेंटीमीटर और तीसरे का है 21.5 सेंटीमीटर। और हाइट भी बढ़ती जा रही है साथ में, इस वजह से इसकी जो कैपेसिटी है वो तेजी से बढ़ रही है। 11 सेंटीमीटर की हाइट है पहले वाले की, दूसरे के 12.3 और तीसरे की 13.5। तो इस तरीके से इसकी जो कैपेसिटी है वो काफी ज्यादा बढ़ जाती है। ठीक है, बाकी अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आपको अंदर की तरफ एसएस इनर स्टील मिल जाता है, ठीक है, जो कि Stainless steel रहने वाला, पीयू इंसुलेशन आपको बीच में मिल जाता है, प्लेन नेक है यहाँ पर। ठीक है, अब आप सोच रहे होंगे कि एक के ऊपर एक के ऊपर एक कैसे जमाया, क्योंकि ढक्कन तो उठा हुआ है। तो गाइस यहाँ पर ऐसा है, आपको ढक्कन निकालना है और उसके बाद एक के ऊपर एक यहाँ पर जमाया जाता है। ठीक है, वो कुछ इस तरीके से है कि अगर आप जो है यहाँ पर इस ढक्कन को अवॉइड कर देते हो तो ये ऊपर वाले जो चीज होती है ना वो इसके लिए ढक्कन की तरह काम करता है और सबसे ऊपर वाले का हम ढक्कन लगाते हैं, है ना। तो इस तरीके से चीजें काम करती है। और साइड हैंडल आपको यहाँ मिलता है तीनों में, और साइड हैंडल जो है वो कोलैप्सिबल है, ये ध्यान रखने की ज्यादा बात है, क्योंकि यहाँ पर जो है ये कोलैप्सिबल साइड हैंडल और नॉर्मल साइड हैंडल में बहुत बड़ा फर्क हो जाता है गाइस। वो इसलिए देखो साइड हैंडल होना तो जरूरी है, है ना, उसके बिना तो हम इसको आराम से उठा नहीं सकते।
सिर्फ ऊपर वाले ढक्कन में जो हैंडल दिया हुआ है सिर्फ उससे तो हम इसको हमेशा कैरी नहीं कर सकते, क्योंकि उसका भरोसा किसी ने अगर ठीक से बंद नहीं किया तो खुलने का जो है टेंशन रहती है, और अगर खुला हुआ है तो इसको उठाने के लिए साइड हैंडल तो चाहिए। जब साइड हैंडल नॉर्मल casseroles में दिया जाता है तो वो कोलैप्सिबल नहीं होता है, अंदर की तरफ फोल्ड नहीं होता है, तो ऐसे में क्या होता है वो जगह ज्यादा घेरता है। और यहाँ पर ये सबसे अच्छी बात है कि साइड हैंडल हमें बड़ा भी मिल जाता है और जगह भी नहीं घेरता है ना, तो ये इसकी एक खास बात है। बाकी तो गाइस मेन इसकी जो चीज अगर बोलूँ ना, एक तो कि इनर Stainless Steel है और दिखने में बड़ा प्यारा है। किचन में इस तरीके के आइटम पड़े रहते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है, और आप किसी को गिफ्ट भी करोगे ना तो वो भी अप्रिशिएट करेंगे, क्योंकि उनको भी एक यूजेबल आइटम मिलता है जो कि उनको एक्चुअल में जरूरत होगी और अलग-अलग साइजेस में मिल जाता है, बहुत सही चीज है। और थाउजेंड रुपीज में आप जो है अपने आ, करीबी लोगों को जो है इसको गिफ्ट कर सकते हो, है ना। तो ये एक बहुत ही नाइन नाइनटी नाइन रुपीज का ये आता है थ्री का सेट, और आप इसको अपने करीबी लोगों को जो है दिवाली पे वगैरह आप इसको गिफ्ट कर सकते हो, है ना। बाकी सारी चीजें आप यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर लीक प्रूफ लिड आपको मिल जाता है, टॉप लिड, बाउल और पीयू इंसुलेशन वगैरह आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, जिससे कि ये बहुत देर तक गर्म रखता है। और बाकी अगर गाइस बात करें तो पीपीएस पिन आपको यहाँ पर नीचे मिल जाता है। और यहाँ पर अगली चीज बात कर लें तो ये है माइक्रोवेव सेफ। आप इसको माइक्रोवेव में रख सकते हो क्योंकि इनर Stainless Steel है ये, ठीक है। और यहाँ पर आपको डबल वॉल मिल जाता है, बाहर की तरफ जो है आपको डबल वॉल मिल जाता है। और सबसे अच्छी चीज ये है कि डिशवॉशर सेफ है और स्टैकेबल है, एक के ऊपर एक के ऊपर एक रख सकते हैं और टर्न करके आप इसको डिटैच भी कर सकते हैं बहुत ईजिली। और स्पेस सेविंग है क्योंकि कोलैप्सिबल साइड हैंडल्स आपको मिल जाते हैं। तो बाकी फिर से थोड़ा सा डिटेल बात करते हैं। कलर आएगा ग्रे, डेफिनेटली आप यहाँ पे देख सकते हो। और इसका एक और कलर है रेड वाला, तो मैं आपको जो लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा वो रेड कलर का होगा। और नंबर ऑफ पीसेस आपको यहाँ पे थ्री मिल जाते हैं। बाउल मटेरियल Stainless Steel है, माइक्रोवेव सेफ है, ठीक है, कंपनी खुद बोलती है माइक्रोवेव सेफ है, कोई दिक्कत नहीं है। और शेप इसका राउंड रहेगा, capacity three piece Ernesto casserole है। और यहाँ पर डायमेंशन रहेगा, इसका डायमेंशन क्या मतलब कैपेसिटी इसकी रहेगी 420 ml, 850 ml और 1430 ml, यानी कि एक तरह से आप मान के चलो डेढ़ लीटर का रहता है। और डायमेंशन है 21.5 का विड्थ और 14.3 का हाइट, जो सबसे बड़े वाले का यहाँ पर लिखा हुआ है। बाकी सब तो मैंने आपको पहले ऑलरेडी बता दिया है इस वीडियो में। वेट रहेगा वन के जी एट थर्टी ग्राम, ये तीनों का मिला के रहेगा। तो गाइज ओवरऑल ये थी सारी कहानी हमारे stainless steel Milton Ernesto casserole की, ठीक है। तो गाइज वीडियो अगर अच्छा लगे वीडियो लाइक जरूर कर दें, और इसका जो लिंक है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप डायरेक्टली जाके वहां से परचेस कर सकते हो, या फिर आप थोड़ा और डिटेल में देखना चाहते हो, कलर वेरिएशंस वगैरह आप जो देखना चाहते हो वो आप देख सकते हो। बाकी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, क्योंकि हो सकता है वो लोग भी कुछ प्लान कर रहे हो दिवाली पे किसी को गिफ्ट वगैरह देने के, तो उनके लिए हेल्प हो जाएगी। और बाकी अगर आप चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियो के भी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज वीडियो से इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।